आइए Dosto Ajki इस video में Wall putty का काम सीखेंगे, क्योंकि दोस्तों पूरे दुनिया में लगभग आधे से ज़्यादा घरों में Wall putty का काम होता है दोस्तों। और Wall putty अप्लाई करने से पहले आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है। और दोस्तों इसलिए आज की इस वीडियो में आपको शॉर्टकट में Wall putty अप्लाई करने का सबसे ज़्यादा बेहतरीन और बेस्ट तरीका बताएंगे। तो दोस्तों आपको एक चीज़ बता दूं कि सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है कि बाज़ारों में से या तो जेके Wall putty या तो बिरला Wall putty, इन दोनों Wall putty से दोस्तों आपको Wall putty करना है, क्योंकि दोस्तों ये दोनों प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा बेहतरीन और डिमांडिंग हो दोस्तों, और पेंटर का भी यही मानना है। और दोस्तों आपको एक चीज़ और बता दूं कि Wall putty मिक्सिंग करने का सबसे ज़्यादा बेहतरीन तरीका होता है 20 किलो Wall putty में आपको दोस्तों 10 लीटर पानी का अप्लाई करना है। मतलब दोस्तों आपका Wall putty जितना है उससे आधा ही आपको पानी डालना है, और इसी हिसाब से दोस्तों आपका Wall putty का पेस्ट बिल्कुल परफेक्ट होगा। तो दोस्तों आपको एक चीज़ और बता दूं, इसको ध्यान देना दोस्तों, Wall putty मिक्सिंग करने के बाद दोस्तों 10 मिनट तक दोस्तों आपको छोड़ के रखना है, क्योंकि दोस्तों wall putty white cement based product है और इसमें पॉलीमर होता है, इसलिए दोस्तों इसको 10 मिनट तक रखने से इसका पूरा पॉलीमर बेस चारों तरफ ही फैल जाता है। और इसी प्रकार से दोस्तों आपका Wall putty का पेस्ट बिल्कुल भी दोस्तों रेडी हो जाएगा Wall में अप्लाई करने के। तो दोस्तों आपको एक चीज़ और बता दूं, Wall putty करने से पहले आपको एक चीज़ ज़रूरत होता है दोस्तों, वो होता है पतड़ा, यानी कि दोस्तों इसको गुड़माला भी कहा जाता है। तो दोस्तों इसको ये दोस्तों 8 इंच का है। तो दोस्तों हमारा 10 मिनट तक हो गया पेस्ट को रेस्ट दिया है इसको। अभी दोस्तों हमें इसे अप्लाई करना है। तो दोस्तों आप लोग फिलहाल देख सकता है हमारा Wall putty का काम प्रॉपर तरीका से अप्लाई शुरू हो चुका है, यानी कि दोस्तों हमारा फर्स्ट कोट का काम अभी हो रहा है। दोस्तों Wall putty अप्लाई करने से पहले जितना भी आपका Wall है पूरे Wall को दोस्तों आपको अच्छे से पहले क्लीन करना होगा दोस्तों, फिर जाके आप Wall putty अप्लाई करना, नहीं तो दोस्तों बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। इसलिए दोस्तों पूरे तरीका से Wall को चकाचक बना लेना है, मतलब क्लीन करना है। और दोस्तों अभी आप लोग देख सकता है Wall putty अप्लाई करने के समय दोस्तों आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि आपका Wall putty में बिल्कुल दोस्तों लचीलापन होगा, मतलब तेल जैसा आपका निकलेगा दोस्तों, मतलब बहुत ही ज़्यादा स्मूथ। इसलिए दोस्तों Wall putty करने समय यही ध्यान देना। और दोस्तों एक चीज़ कि Wall putty करते समय आपका जितना मतलब Wall है उतना ही दोस्तों आपको Wall putty का पेस्ट बनाना है, क्योंकि दोस्तों एक घंटा की बाद ये दोस्तों Wall putty है ये डैमेज होना स्टार्ट हो जाता है। इसलिए दोस्तों इसका ध्यान देना कि अगर आपका 10 किलो अगर आपका Wall putty की ज़रूरत है तो दोस्तों 10 किलो ही आप पेस्ट बनाना, ज़्यादा नहीं करना दोस्तों, नहीं तो पूरा बर्बाद हो जाएगा। तो दोस्तों Wall putty का काम फिलहाल अभी चल रहा है इस तरह से। आप लोग दोस्तों अपने घर में इस तरह से Wall putty अप्लाई कर सकता है। दोस्तों Wall putty आपको दो कोट यूज़ करना है। तो दोस्तों आप लोग फिलहाल देख सकता है एक कोट में ही दोस्तों हमारा जो Wall है बिल्कुल दोस्तों सफ़ेदी में दिखाई दे रहा है। अभी दोस्तों इसको सीरीज कागज़ से, मतलब दोस्तों जो सेंट पेपर है उसमें इसको घिसाई करना है और घिसाई करने के बाद दोस्तों हमें सेकेंड कोट का अप्लाई करना है। यकीन मानिए दोस्तों सेकेंड कोट अप्लाई करने के बाद आपका जो Wall है बिल्कुल भी चमकेगा दोस्तों। और इसी तरह से दोस्तों Wall putty का काम किया जाता है। और दोस्तों Wall putty में क्यूरिंग करने का कोई भी ज़रूरत नहीं होता है। और Wall putty के बाद दोस्तों आप चाहे तो प्राइमर कर सकता है। और प्राइमर के बाद दोस्तों आपको एक अच्छी कंपनी का पेंट करना है। और इसी तरह से दोस्तों प्रॉपर तरीका से Wall putty करने के बाद पेंट किया जाता है इस तरह से।